नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आइए यहाँ पर हम इस प्रश्न को हल करते हैं। इसमें दिया गया है कि एक महाविद्यालय में फुटबॉल के लिए 38, बास्केटबॉल के लिए 15 और क्रिकेट के लिए 20 पदक प्रदान किए गए। यदि ये पदक कुल अठावन लोगों को मिले और केवल तीन लोगों को तीनों खेलों के लिए पदक मिले तो कितने लोगों को तीन में से ठीक ठीक दो खेलों के लिए पदक मिले? यानी कि यहाँ पर हमें तीन समुच्चय दिए गए हैं। एक समुच्चय है उन लोगों का जिन्हें फुटबॉल के लिए पदक मिले, एक समुच्चय है उन लोगों का जिन्हें बास्केटबॉल के लिए पदक मिले, तथा एक समुच्चय उन लोगों का है जिन्हें क्रिकेट के लिए पदक मिले। अब मान लीजिए जिन्हें फुटबॉल के लिए पदक मिले, उन्हें हमने क्या कह दिया? उन्हें हमने कह दिया समुच्चय एफ, ठीक है। और जिन्हें बास्केटबॉल के लिए पदक मिले उन्हें हमने कह दिया समुच्चय बी, तथा क्रिकेट के लिए हमने कह दिया समुच्चय सी। क्या इतनी बात समझ में आई? तो यहाँ पर हम लिख देंगे फुटबॉल, बास्केटबॉल और क्रिकेट के लिए पदक मिलने वाले लोगों का ये समुच्चय है। अब देखिए यहाँ पर आपको क्या पता है कि जिन्हें फुटबॉल के लिए पदक मिला उनकी संख्या कितनी है? यहाँ पर दी गई है अड़तीस, यानी कि जो समुच्चय एफ है उसके अवयवों की संख्या कितनी है? अड़तीस है, ठीक है। इसी प्रकार से यहाँ पर जिन्हें बास्केटबॉल के लिए पदक मिले वो है पंद्रह, यानी कि ये समुच्चय बी के अवयवों की संख्या है, तथा क्रिकेट के लिए जो बीस पदक मिले तो ये सी समुच्चय के अवयवों की संख्या है। क्या इतनी बात समझ में आई? अब यहाँ पर यह भी दिया गया है कि ये पदक कुल अठावन लोगों को मिले, यानी कि ये अठावन लोग कौन हैं? जिन्हें फुटबॉल के लिए पदक मिले या फिर जिन्हें बास्केटबॉल के लिए पदक मिले।
या फिर जिन्हें क्रिकेट के लिए पदक मिले, है ना? तो यहाँ पर जो ये समुच्चय होगा, इन तीनों समुच्चयों के सम्मिलन से जो समुच्चय बना है उसके अवयवों की संख्या कितनी होगी? अट्ठावन होगी। क्या इतनी बात क्लियर है? और यहाँ पर जो ये दिया गया है कि केवल तीन लोगों को तीनों खेलों के लिए पदक मिले, इसका अर्थ ये है क्योंकि तीनों खेलों के लिए मिले, यानी कि फुटबॉल के लिए भी मिले, साथ ही साथ बास्केटबॉल के लिए भी, तो इसे हम इंटरसेक्शन से निरूपित करेंगे, और क्रिकेट के लिए भी, यानी कि इस समुच्चय के जो अवयवों की संख्या है वो कितनी है? तीन है, यानी कि ये हो जाएगा तीन। क्या इतनी बात क्लियर है? अब यहाँ से हम एक सूत्र लगाएँगे जो कि है, ये देखिए, तो यहाँ पर F, B और C के यूनियन में जितने एलिमेंट हैं वो क्या होंगे? F में जितने एलिमेंट हैं प्लस B में जितने एलिमेंट हैं, यानी कि अवयवों की संख्या, C में जितने अवयवों की संख्या, और ये क्या है? ऐसे लोग जिन्हें फुटबॉल तथा बास्केटबॉल दोनों के लिए ही क्या हुआ? पदक मिला। और ये क्या है? ऐसे लोग जिन्हें फुटबॉल और क्रिकेट दोनों के लिए ही पदक मिला। और बी इंटरसेक्शन सी क्या हो गया? ऐसे लोग जिन्हें बास्केटबॉल तथा क्रिकेट दोनों के लिए ही पदक मिले। ठीक है, अब हमें यहाँ पर जिस जिसकी वैल्यू पता है वो वो हम यहाँ पर रख देंगे, और जिसकी वैल्यू नहीं पता है वो हम देखते हैं कि हमें क्या मिलता है। तो यहाँ पर क्या आएगा देखिए, तो यहाँ पर जो ये समुच्चय है ये क्या है? 58 है इसकी संख्या अवयवों की, तो यहाँ पर आ जाएगा 58 बराबर एन एफ है 38, ठीक है, प्लस यहाँ पर आ जाएगा 15, प्लस यहाँ पर आ जाएगा 20, माइनस, अब यहाँ पर हमें ये वैल्यू नहीं पता। अब ध्यान से देखिएगा जो मैं यहाँ पर आपको बताऊँगी, यदि हम इसमें से, इसमें से व इसमें से माइनस कॉमन ले लें, ठीक है, और क्या करें तो अंदर क्या बच जाएगा? अंदर बच जाएगा एन, यहाँ पर आ जाएगा एफ इंटरसेक्शन बी, है ना, और क्या आएगा, और क्योंकि हमने यहाँ पर माइनस कॉमन ले लिया है तो ये माइनस हो जाएगा प्लस, तो यहाँ पर आप लिखिए प्लस एन, तो एफ का आ जाएगा एफ इंटरसेक्शन सी, तो यहाँ पर आ जाएगा सी के साथ इंटरसेक्शन। इसी तरीके से ये जो माइनस है ये भी हो जाएगा प्लस, और ये क्या है बी और सी का इंटरसेक्शन, तो यहाँ पर आएगा बी और सी का इंटरसेक्शन। ठीक है, क्या इतनी बात समझ में आई? और इसमें हम क्या करेंगे, इन्हें एक ब्रैकेट में डाल देंगे।
ये देखिए, और यहाँ पर जो ये वैल्यू थी, कौन सी वैल्यू, ये वाली, ये हमें कितनी पता है, ये देखिए यहाँ पर ये तीन है, तो आप इसे लिख दीजिए प्लस थ्री। अब ये कितना हो गया, थर्टी एट प्लस फिफ्टीन हो गया fifty three, fifty three plus twenty हो गया seventy three, seventy three plus three हो गया सेवेंटी सिक्स। तो ये क्या आ जाएगा, देखिए तो ये आ जाएगा। क्या इतनी बात क्लियर है? तो यहाँ से जो ये वैल्यू है, ध्यान से देखिएगा, ये पूरी की पूरी वैल्यू क्या आ जाएगी। इसे आप अगर एक टर्म मान के इस तरफ ले आए इक्वेशन की दूसरी तरफ, ठीक है, इस तरफ, तो ये यहाँ पर नेगेटिव है तो ये हो जाएगा पॉजिटिव, और 76 माइनस फिफ्टी एट कितना हो जाएगा बताइए, 18 हो जाएगा। तो यहाँ पर इसे इस तरीके से लिखते हैं, देखिए यहाँ पर ये हो जाएगा 18 और ये पूरी की पूरी टर्म यहाँ पर आ जाएगी। तो हमें यहाँ पर ये वैल्यू मिल गई, ठीक है। हमें निकालना क्या था, ये देखिए हमें यहाँ पर निकालना है कि कितने लोगों को तीन में से ठीक ठीक दो खेलों के लिए पदक मिले, यानी कि ऐसे कौन से लोग थे जिन्हें केवल दो ही खेलों के लिए पदक मिले, यानी कि या तो उन्हें सिर्फ फुटबॉल और बास्केटबॉल के लिए पदक मिला या फिर उन्हें सिर्फ बास्केटबॉल और क्रिकेट के लिए पदक मिला। तो चलिए इसे हम अब वेन आरेख की सहायता से सॉल्व करते हैं। मान लीजिए ये यहाँ पर वेन आरेख हमने बनाया, ये एफ क्या है, जिन लोगों को फुटबॉल के लिए पदक मिला उनका समुच्चय, ये बास्केटबॉल वाले लोगों का और ये क्रिकेट के लिए। अब देखिए हमें यहाँ पर क्या निकालना है। यदि हम बात करें ऐसे लोगों की जिन्हें दो खेलों के लिए पदक मिला, तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, इसे ए कह देते हैं, इसे बी, इसे सी तथा डी। क्या इतनी बात क्लियर है? हमें यहाँ पर क्या निकालना है, हमें यहाँ पर ऐसे लोगों की संख्या निकालनी है जिन्हें ठीक ठीक दो खेलों के लिए पदक मिला। यानी कि आप यदि ध्यान से देखेंगे तो यदि मैं बात करूं ऐसे लोगों की जिन्हें फुटबॉल तथा बास्केटबॉल सिर्फ और सिर्फ इन दोनों के लिए पदक मिला, तो वो कौन है? वो ये हो गए ना जहां पर ए लिखा है मैंने। क्योंकि यदि मैं बात करूंगी डी की, तो डी में वो लोग भी आ जाएंगे जिन्हें क्रिकेट के लिए पदक मिला। ठीक इसी प्रकार से यदि मैं बात करूं उन लोगों की जिन्हें फुटबॉल तथा क्रिकेट के लिए ही पदक मिला, तो ये आ जाएंगे, यानी कि जहां पर हमने क्या लिखा है बी, ये देखिए ये आ जाएगा, क्योंकि यदि हम डी लेंगे तो डी में बास्केटबॉल वाले बच्चे भी आ जाएंगे। इसी प्रकार से यदि हमें देखना हो कि बास्केटबॉल और क्रिकेट के लिए किन लोगों को, यानी किस संख्या के लोगों को पदक मिला, तो जहां पर ये मैंने सी लिखा है तो यही एरिया क्या आएगा, इसका उत्तर होगा। यानी कि हमें यहाँ पर क्या निकालना है, ये देखिए, हमें यहाँ पर A plus B plus C कितना होगा ये ज्ञात करना है। अब जो यहाँ पर ऊपर हमने निकाला है ये क्या है, तो देखिए अब यदि मैं बात करूं F इंटरसेक्शन B की, तो ये पूरा F और ये पूरा B, और इसके इंटरसेक्शन में क्या आएगा, A प्लस D, तो ये हो गया A प्लस D प्लस यहाँ पर है F इंटरसेक्शन C, तो ये F हो गया और ये C हो गया, और इनके इंटरसेक्शन में क्या आता है, B प्लस D, तो ये हो जाएगा B प्लस D प्लस यहाँ पर बास्केटबॉल तथा क्रिकेट के इंटरसेक्शन में क्या है, बास्केटबॉल तथा क्रिकेट, तो ये है D प्लस C, तो आप लिख दीजिए D प्लस C, और इसकी वैल्यू आपने निकाली 18। क्या इतनी बात क्लियर है? अब यदि आप ध्यान से देखिएगा तो यहाँ पर ये D है, ये D है और ये D है, यानी कि यहाँ पर क्या आ जाएगा, A plus B plus C plus three D बराबर किसके आ जाएगा, 18 के। ठीक है, और D क्या था, D ध्यान से देखिए क्या है, ऐसे लोगों की संख्या जिन्हें तीनों खेलों के लिए पदक मिला, और वो क्या है, तीन। D का मान यहाँ पर तीन है, तीन तिया नौ, अठारह में से नौ गए कितना आ जाएगा, नौ आ जाएगा। यानी कि हमें A plus B plus C का मान कितना मिल गया, नौ मिल गया, और यही हमें यहाँ पर ज्ञात करना था।